सन 1948 से 1956 तक का मध्य प्रदेश अलग अलग चार भागों में विभाजित हुआ करता था। आज़ादी के बाद भारत में पाँच सौ बासठ रियासतें थीं, जिनको एक कर भारत संघ में शामिल करना एक चुनौती थी। इसका बीड़ा लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उठाया था। उस समय का मध्य प्रदेश, मध्य भारत, विंध्य प्रदेश, भोपाल और सीपी एंड बरार यह चार भागों में बटा हुआ करता था। इन सभी चारों की अपनी शासन व्यवस्था थी। जैसे मध्य भारत की दो राजधानी थी, साढ़े छः महीने के लिए ग्रीष्म राजधानी ग्वालियर और साढ़े पाँच महीने के लिए शीत राजधानी इंदौर। यहाँ जीवाजी सिंधिया राज प्रमुख तो यशवंत राव होलकर उप राज प्रमुख थे। मध्य भारत के मुख्यमंत्री लीलाधर जोशी बने। यहाँ की पहली विधानसभा मोती महल में लगा करती थी। विंध्य प्रदेश का भी गठन सन 1948 में हुआ। यह बुंदेलखंड, बघेलखंड को मिलाकर बनाया गया। इसके पहले मुख्यमंत्री शंभुनाथ शुक्ला थे। इसके राज प्रमुख मार्तंड सिंह एवं उप राज प्रमुख अवधेश प्रताप सिंह थे। विंध्य प्रदेश की तत्कालीन विधानसभा रीवा स्थित भवन में लगा करती थी, जहाँ अब नगर निगम का कार्यालय है। सन 1948 में ही सीपी एंड बरार को महाकौशल, बरार, छत्तीसगढ़, पूर्वी बघेलखंड, विदर्भ को मिलाकर बनाया गया। इसके पहले मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल थे और राज्यपाल ई राघवेंद्र राव थे। इसकी राजधानी नागपुर हुआ करती थी और नागपुर में ही विधानसभा लगा करती थी। भोपाल राज्य सन उन्नीस सौ उनचास में शामिल हुआ। इसके मुख्यमंत्री शंकर दयाल शर्मा जी थे। भोपाल के इस मिंटो हॉल में ही विधानसभा लगा करती थी। मध्य प्रदेश का पुनर्गठन एक नवंबर सन 1956 को हुआ। तब मध्य भारत, विंध्य प्रदेश, भोपाल और सीपी बरार के महाकौशल छत्तीसगढ़ को मिलाकर मध्य प्रदेश का बनाया गया। साथ ही साथ विदर्भ और बरार को इससे पृथक किया गया और इसकी राजधानी भोपाल बनाई गई। मध्य प्रदेश गठन के उपरांत मध्य प्रदेश में सबसे पहला चुनाव उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ तो यहाँ गौरेला विधानसभा अस्तित्व में आई और यहाँ से सबसे पहले विधायक पंडित मथुरा प्रसाद दुबे जी बने। इसी प्रकार मध्य प्रदेश के सबसे पहले मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल जी बने।